हलो दोस्तों तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे आस्क डॉक्टर मक्कर चैनल को और बेला इकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आप देख सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पर लेए यह जो हम वीडियो मिला रहे हैं इसमें हम स्पाइन का चेक अप कर रहे हैं इस पाइन में हमने सबसे प्रेदे तो तो गर्दन से शुरू होना उपर से लेकर निचे तक जाना है अब गर्दन थोड़ी सिधी रखो कि अधुक्त है कि यहां पर दर्द रहा है जोने है थोड़ा सबस out को बढ़ रहा है जैसे अक्रें गडंप बहल वर मता रहता है यह को फिर युकि गड़न मास निकलन आता है तो उपर से नीचे देखते हैं यहां पर यहां से जो डिस्क बहाद निकलने पड़ते हैं अगर आप रोज जुकर बैठते हैं आप डीला चोलो तो थोड़ी सा आगे हो जाते हैं इसके कारणी यह यहां पर जादा पड़ता है आप कोशी करते हैं इसके नीचे गए यह जगह यह से क्रोलेग जॉएंट है तो से क्रोलेग जॉएंट में पेन आपका स्टिफनेस है इसलिए पेन है अभी आप खड़े हो ठीक है अब मैं जो आपका इधर ही आपको मैंने आपका शोबनर टेस्ट करना है ठीक है अभी हम शोबनर टेस्ट करें शोबनर टेस्ट में आपकी फ्लेक्सिबिल्टी कितनी है ठीक है उन्हों सेक्राइब जाने दी सीथ देन मैं मैं तब एक निशान रहा है इसे दस सेंटिमेटर उपर अपर निशान रहा है पाइन उसमें ख़िचाव आ जाता है तो वह ऐसे पाइन में आपके ना फ्लेक्सिबिल्टी ओने जी जिए अगर ये ख़िचाव थोड़े से कम हो गए जदा होगा इससे का होगा दर्दें बढ़ेंगी कम होगा अब आपने आगा की तरफ जुखने जितने आप जुख सकते हो पाउं की तर्फ हाथ रगानी कोशी करो और करो जितना जा सकता है अब इससे जादा नहीं होगा नहीं कोई इस देखो पहले आपका था पंद्रा ठीक है अभी आपका 20 के करीब हो गया है ठीक है तो उसी दो नोर्मर बंदे में ने ये अब आपके केस में पंद्रा से बीस होता है अभी आप आगे हो दिवार की तरफ पीट कर लो पीट कर लो त्रफ इस मास से हमने आपका दिवार तक मापना ठीक है अभी गर्दन को ना चीन टक करने है इसके उंगर रखो अब दबाव अभी आप अब इसको लाना मत है ठीक है पहले मैं दाइन तरफ में अपोंगा फिर बाइन कर आपकोंगा फिर मैं देखुनगा इक किस तरफ ज्यादा किस तरफ कम है जब गर्दन की दिक्कत रहती है एक तरफ ज्यादा और तरफ लोगे के इस तरफ आपका तरफ पांच तरफ थोड़ी थोड़ी रप्रेवेट्रीड हुट है बाकी हमने आपका तेस्टीट करेंगे मुवमंट कितनी इसमें तो समय में चेक तरफ हैं अभी आप्च अभी आप अदर आख अगा ज़ने में मूवमें देख निहें wilt बंदे में मूवमने 70 डिग्री तक होती है तो अन्का लोशी से पेशन्त में अब जब मैं आपको कोई जीरो डिग्री पर आई है अब आपने राइट साइज गुमाना शुरू करना कि जितना गुमता गुमा हो नौनों बंदे में ये ने सत्तर डिग्री लग जाता है ठीक है आपको पच्विशन फिफ्टी फाइव डिग्री है ठीक है ठीक है ये दाइनी देर फिफ्टी फाइव डिग्री आपको प्रश्टी फाइव डिग्री आपको जाने आपको जाता है ठीक है ठीक है अब मैं आपके न पीट को अपने पाओं को चेक करने को ठीक है पहुंसे से ज़्यादा है तर दर्द होता है तो पहले में दाइना ने चेक करूगा आपके बुलकुल ढीली छोड़ देनी है इससे बता लगेगा प्रोलम है कि आपकी नसों में ठीक है अगर तो मैं अभी आपकी दात उठा रहा हूं यह पैंते हैं मोबायल निकान पर जाओ और कुछ तो नहीं है पीट में जेव में कोई वोलट है वह मैं इसको ठारा कोई दर्द है आया तो इसका मतलग है कि नस यहां से जो इधर आती है न पाउंगों दर्द हो रहा है अभी दर्द बढ़ा बहुत बढ़ गया तो यह यह शाय टिक जो नसी है न जो आपकी पीट से निकल रही है जो पाउंगों में सब्लाई कर रही है वो बढ़ रही है तो जुंजना आप भी होती है जुंजना आप वह बहुत बढ़ गया जितनी वह दबेगी उतना यह नस चड़ेगी अब मैं थोड़ सब कोशी करता हूं अभी दर्द कम हो गया कि बढ़ा बहुत बढ इसको लाप करो दे चोड़ हो पार चैसे उसमें बढ़ारे मेरे जारा है उसमें डिस्क जराएगा मेरे सब्सें है अभी वोगो त्रश्ट बाइड नहीं को सब्सक्राइब वां इसके करना क्यों इस लाथ वार नहीं अब वरना प्रोडम में ज़्यादा ऑस लाद को हां जा खाल है भी ठीगा हाज का हमारा यह प्लिव गार है यह तरह है launch कि अ